आज 5 अक्टूबर महाप्राण जोगेंद्रनाथ मंडल जी का स्मृति दिवस है। MNT news network परिवार उनके कार्य को विनम्र अभिवादन करता है। आइए जानते हैं डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर और उनके आंदोलन से जुड़ी महाप्राण जोगेंद्रनाथ मंडल की इस ऐतिहासिक घटना को। जोगेंद्रनाथ मंडल जी ने पूर्वी बंगाल में All India Scheduled Caste Federation की शाखा के रूप में Bengal Provincial Scheduled Caste Federation की स्थापना 1943 में की थी और जिसके वे अध्यक्ष थे। उनके प्रयासों से बंगाल में एक साप्ताहिक पत्रिका का भी प्रकाशन किया गया जिसका नाम था जागरण। इस पत्रिका में दबे पिछड़े लोगों से संबंधित सूचनाएं, समाचार तथा समस्याओं आदि के बारे में लिखा जाता था। थोड़े ही समय में Bengal Provincial Scheduled Caste Federation सारे प्रदेश में प्रसिद्ध हुआ और राजनीतिक स्तर पर अत्यंत मजबूत हुआ। 2 से 4 अक्टूबर 1945 को All India Scheduled Caste Federation की कार्य समिति की बैठक पुणे में संपन्न होना निश्चित हुआ था। इस कार्य समिति में सम्मिलित होने तथा अपने बहुमूल्य सुझाव देने के लिए जोगेंद्रनाथ और रसिकलाल विश्वास को विशेष रूप से आमंत्रित किया गया। 1 अक्टूबर को दोनों ही नेतागण दक्षिण एक्सप्रेस रेलगाड़ी से पुणे स्टेशन पर रात्रि 4 बजे पहुंचे। दोनों ही नेता यह देखकर दंग रह गए कि उनके स्वागत के लिए हजारों कार्यकर्ता उपस्थित थे और फूल मालाएं लेकर खड़े थे। उन दोनों नेताओं के पहुंचते ही सारा वातावरण डॉक्टर अंबेडकर जिंदाबाद, जोगेंद्र मंडल जिंदाबाद, शेड्यूल कास्ट फेडरेशन जिंदाबाद के गगनभेदी जोशीले नारों से गुंजायमान हो उठा। एक बड़े लंबे जुलूस के साथ बड़े आदर सम्मान सहित जोगेंद्र मंडल और माननीय रसिकलाल विश्वास को लेकर जनता नारे लगाते हुए स्थान पर ले गए। दोनों ही नेतागण सबसे पहले डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर से मिले और थोड़ी देर तक विचार विमर्श किया। चाय पान के पश्चात सम्मेलन स्थल पर चल दिए। इन 3 दिवसीय सम्मेलन में जोगेंद्रनाथ मंडल लगातार डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर के साथ रहे तथा सभी महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर अपने विचार प्रस्तुत करते रहे। 3 अक्टूबर 1945 को पुणे में आंबेडकर स्कूल ऑफ पॉलिटिक्स की स्थापना की गई। इस स्कूल के अध्यक्ष माननीय जस्टिस RR बोले थे। इस आंबेडकर स्कूल ऑफ पॉलिटिक्स के उद्घाटन के लिए उन्होंने जोगेंद्रनाथ मंडल को निमंत्रण दिया था। बड़े समारोह के साथ इस स्कूल का उद्घाटन जोगेंद्रनाथ मंडल द्वारा किया गया। बाबा साहब आम्बेडकर और आंदोलन के कार्यकर्ताओं द्वारा उन्हें यह सम्मान प्रदान करने से जोगेंद्रनाथ मंडल के मन में बाबा साहब आम्बेडकर और उनके कार्य के प्रति अपार आदर और विश्वास बढ़ गया।
जिसके लिए वे सदैव कृतज्ञ अनुभव करते रहे। समय आने पर उन्होंने अपने कर्तव्य का निर्वाह भी किया। यद्यपि जोगेंद्रनाथ मंडल बाबा साहब से 13 वर्ष से छोटे थे, लेकिन फिर भी पुणे में आंबेडकर स्कूल ऑफ पॉलिटिक्स के उद्घाटन करने का गौरव उन्हें प्रदान किया गया। आंबेडकर स्कूल ऑफ पॉलिटिक्स के नाम से ही जाहिर होता है कि इसका उद्देश्य राजनीति के बारे में शिक्षा प्रदान करना है। लोकतंत्र में संसदीय राजनीति और विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बारे में कार्यकर्ताओं और समाज को ज्ञान प्रशिक्षण होना अत्यंत आवश्यक है। BAMCEF के माध्यम से इसके बारे में जनजागृति की जाती है। BAMCEF के कार्यकर्ताओं ने मिलकर नागपुर में डी.के. खापर्डे मेमोरियल ट्रस्ट के माध्यम से राष्ट्रपिता ज्योतिबा फूले सामाजिक क्रांति संस्थान की स्थापना की है। 25 एकड़ में फैले इस संस्थान में देश भर से कार्यकर्ताओं के लिए प्रशिक्षण की योजना पर कार्य किया जा रहा है। इसके लिए दो बड़ी बिल्डिंगों का निर्माण किया गया है, जिसमें एक प्रशिक्षण और एडमिन ब्लॉक है और दूसरा हॉस्टल ब्लॉक है। हॉस्टल ब्लॉक के दूसरे मंजिल का कार्य अभी निर्माणाधीन है। फुले अम्बेडकरी आंदोलन में आस्था रखने वाले मूल निवासी Bahujan समाज के लोगों को ट्रस्ट की ओर से अनुरोध किया गया है कि वे इस कार्य में ज़्यादा से ज़्यादा आर्थिक सहयोग करें। यह वीडियो आपको कैसे लगा, इसके बारे में आपके विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो को लाइक शेयर करें। अगर आपने अभी तक MNT news network के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत करें और बेल आइकॉन को भी ऑन करें। जय भीम, जय मूलनिवासी, जय भारत, जय संविधान।